नमस्ते कुमार भैया, नमस्ते सभी को। तो आज की जो मेरी शेयरिंग है, मैं अपने संक्षिप्त परिचय से शुरुआत करती हूँ। दीदी ने तो मेरा परिचय दिया ही है। तो मेरा नाम है भाग्यशाली विक्रम जाधव। मैंने कंप्यूटर्स की पढ़ाई की है और मैं पिंपरी चिंचवड पॉलिटेक्निक कॉलेज में बतौर लेक्चरर काम कर रही हूँ। घर में जो अभी हम यहाँ पूना में रहते हैं, तो घर में मैं, मेरे पति, मेरी दो लड़कियाँ, बड़ी कॉलेज में पढ़ती है, छोटी अभी टेंथ में पढ़ रही है और लड़का जो है छोटा वो सिक्स स्टैंडर्ड में अभी है। और मेरे फैमिली में मेरे मम्मी पापा, सासू माँ, देवर देवरानी, उनके बच्चे, ये सब नेटिव प्लेसेस में है। बहुत सारे हमारे रिलेटिव्स भी है नेटिव प्लेसेस में। पुणे में अ, मेरे दो भाई, उनकी फैमिली, बहुत सारे कजिन्स भी है यहीं पुणे में। तो ऐसी बड़ी सी फैमिली के साथ मेरा जीना चल रहा है। अ, मेरी जो यूएचवी की जर्नी स्टार्ट हुई तो जैसे कोरोना पैंडेमिक के दौरान जो मेल आया था एआईसीटी से, तो हमें प्रिंसिपल ने बोला कि ऐसे वर्कशॉप करना है, ऑनलाइन है। तो हमने सब फैकल्टी मेंबर्स कॉलेज के, तो जुलाई 2021 में हमने ऑनलाइन इंट्रोडक्टरी वर्कशॉप किया था। उसके बाद जब उस दौरान मुझे बहुत मतलब एक काफी अच्छा कनेक्ट फील हो रहा था। ऐसे लगा कि मैं कुछ ढूंढ रही थी, वो कुछ तो है। और वो जो एक अपने में थोड़ा सा कुछ तो जानने की, समझने की वो जो एक सीकिंग थी, तो ये मुझे यहाँ पे शायद ऐसे लगी कि मैं इसके साथ रहूँ तो थोड़ा और कुछ मिल सकता है मुझे। तो फिर मैंने फेस टू फेस वर्कशॉप किया यूएचवी टू का जुलाई 2022 में, और साथ ही फिर मैं कंटिन्यू इसके साथ जुड़ी रही मॉर्निंग मीटिंग में, फिर वीकली मीटिंग में। बैच फाइव से मैंने मॉर्निंग मीटिंग स्टार्ट की। तो मैं अपनी अगर एक्सप्लोरेशन की जर्नी को यहाँ रखूँ तो पहले तो मैं थोड़ा अभी काफ़ी four five workshops morning meetings मैंने अटेंड किए। तो मैं एक थोड़ा अलग अलग फेजेस से मैंने अपने को देखा कि तो उसमें ये था कि जैसे मेरी मॉर्निंग मीटिंग की जर्नी स्टार्ट हुई, पहले तो फोकस पूरा बाहर बाहर मतलब हर एक व्यक्ति, उसका व्यवहार, हाँ, बाहरी चीजें, बाहरी जीना, यही चल रहा था। बट जैसे यहाँ कहा जाता है कि अपना फोकस जो है इनवर्ड शिफ्ट करना है, मुझमें क्या चल रहा है, अपनी क्रियाओं को देखना है। तो जब ये फोकस मैं शिफ्ट कर रही थी तो बहुत थोड़ा दिनों के लिए ये जो फोकस मैं अपने में जब शिफ्ट कर रही तो मैं अपने में ही बनी रहती थी काफी देर, बाहर क्या हो रहा है इतना मेरा ध्यान जाता ही नहीं था, या मैं वो अंदर और बाहर ये दोनों क्रियाएँ कर नहीं पा रही थी। तो शुरुआत में पूरा फोकस जब शिफ्ट हो रहा था, ज्यादातर टाइम मैं अपने में ही बनी रहती थी, बाहर इतना ध्यान रहता ही नहीं था। उसके बाद फिर धीरे धीरे ये दिन कुछ दिनों के लिए ये एक फेज मुझमें बना रहा, और कुछ दिनों के बाद ये भी एक मैंने फेज देखा कि मैं अंदर भी देख पा रही हूँ क्या चल रहा है, क्या विचार चल रहे हैं मुझमें, ये क्लियरली मैं देख पा रही थी, और मैं बाहर भी ध्यान दे पा रही थी। हाँ, कोई मुझसे बात कर रहा है, क्या कैसे बात कर रहा है, क्या उसका वहाँ पे भाव या कुछ कैसे एक्सप्रेशन हो सकते हैं, उसको समझने की भी मैं कोशिश कर रही थी। ये एक दूसरा फेज मैंने नोट किया। और अभी जो Batch 9 की शुरुआत में मैंने एक तीसरा फेज भी अपने में नोट किया। जैसे ही मेरा ध्यान भाव के ऊपर गया और मैंने जो विरोध का भाव अपने में देखा, तो मैं ना बहुत एक थोड़े दिनों के लिए एक भावुक ऐसे फेज से गुजरी। मैं थोड़ा अपने ही जैसे मुझमें वो विरोध का भाव बनता, तो मैं ये देख पा रही थी कि मैं कितना खुद भी परेशान हो रही थी और दूसरों को भी मैं कितना, अपने ही फैमिली मेंबर्स को, बाहर तो हम इतना एक्सप्रेस आउट होते नहीं है, थोड़ा सोचते हैं, घर में ही अपने ही स्पाउस के साथ ज्यादातर टाइम के लिए, तो जो विरोध के भाव से मेरा जो कुछ बोलते रहना या बहुत ऐसे बोलना जो था इरिटेशन में आके, वो जब मैं देखती थी ना, मैं जब वो फेज मैं करती थी कुछ पता नहीं चलता था, और बाद में मैं होश में आती थी और मैं देखती थी अरे मैंने ये क्या कर दिया। तो उस टाइम पे मैं काफी भावुक भी हो जाती थी, अरे मैं ये क्या कर रही हूँ। तो फिर कंटिन्यूअसली अपने में ऑब्जर्व करते करते ये फेज से भी मैं कुछ हद तक बाहर आई। और अपने स्पाउ अपने ही स्पाउस के साथ जो मेरा जीना चल रहा था, तो कुछ दो चार इंसिडेंसेस में कुछ नहीं, सिंपल सी बात होती थी, कुछ तो वो बात रखने की कोशिश करते, किसी घटना या किसी व्यक्ति से अपने ही लोगों के बारे में कुछ तो बात रखने की कोशिश करते, तो सडनली पता नहीं क्या हो जाता मुझे और मैं इतना वो बोल पड़ती। और और उस वो जब मैं बोल भी रही होती, हाँ ठीक है, कभी थोड़ा ऑब्जर्वेशन हो जाता था और बाद में वो भी ऑब्जर्वेशन पूरा बंद हो गया और मैं इतना बोल गई और आधे घंटे के बाद मुझे होश आया कि अरे मैं क्या बोल गई। और फिर वो तो ऑफिस चले गए रहते थे, फिर मैं फोन करके बोल दिया करती अरे सॉरी मैं ऐसे कुछ बोल दी बोल दिया मैंने, बट मुझे बोलना नहीं था। ऐसे दो चार बार हो गया और एक बार तो मैंने उनको बोल के रखा, देखो पहले के कंपैरेटिव पहले तो मैं बहुत ऐसे गुस्सा हुआ करती थी, ये एक मुझे ट्रिगर ही रहता था। मेरे स्पाउस, कभी मेरे बच्चे, मैं अपने में इतनी उलझी हुई रहती थी और कुछ भी कोई मेरे घर का मेंबर कुछ बोलने के लिए भी आता तो मैं सडनली कुछ ऐसे ओवर एक्सप्रेस आउट हो जाती थी। तो ये मुझे ट्रिगर ही रहता था। और मैंने उनको बोला पहले तो मैं कितना किया करती थी, अभी देखो थोड़ा कम हुआ है, तो अभी भी मुझे थोड़ा आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। अ, मैं अपने पे काम कर रही हूँ, कुछ दिनों के बाद ये भी मुझसे कम हो जाएगा। तो ऐसे एक आश्वस्ति या क्लैरिटी मैंने अपने लोगों के साथ भी बना के रखी। ये एक बात रखी मैंने। अभी जैसे कल ही का एक एग्जाम्पल लूँ तो अ, मेरे स्पाउस कुछ खाने के लिए लेकर आए, तो बोले कि ये मैं चीज़ लेके आया हूँ, तो और, और वो बात वो जो चीज़ है हमें पसंद नहीं। तो हमने बोला नहीं सडनली, तो ये क्यों लेके आए, हमें तो पसंद नहीं, बट अब अंदर ही चलने लगा। देखो मेरे बारे में तो कोई इतना सोचता ही नहीं है, हाँ क्या मुझे अच्छा लगता है ये वो। दो चार बातें पहले तो बहुत चल जाती, ऐसे कुछ होता तो कितना वो बातें अपने में चलती और एकदम से बहुत सारा विरोध बनता। बट कल मैंने जो अपना ऑब्जर्व किया, दो चार बातें चली, फिर मैं ठीक है छोड़ दो, कोई बात नहीं, ऐसे फिर ठीक मेरी स्थिति रही। बट बाद में देखा तो वो वो ही खुद प्लेट में डालकर लेकर आए, तो मैंने देखा कि हमारी ही पसंद की चीज थी। तो ये उनकी तरफ से तो काफी टाइम मैंने देखा कि वो प्रयास करते भी थे, बट मैं अपने ही तरफ से मेरा जो भाव की गड़बड़ी बनती थी तो उससे मैं काफी सारा विरोध में मेरी तरफ से भी जीना चल रहा था। ये अ, काफी ऑब्जर्वेशन में आई चीजें इस बार। अ, और एक इम्पोर्टेंट ऑब्जर्वेशन मैं यहाँ रखना चाहूँगी कि जैसे जो मेरा जीना चल रहा था कि यूएचवी मीटिंग में मैं ज्वाइन हो रही हूँ, वहाँ पे कुछ एक अलग तरह से जीना, घर के लोगों के साथ थोड़ा अलग, फिर कॉलेज में स्टूडेंट्स कलीग्स के साथ कभी अलग, और मेरे जो रिलेटिव्स नेबर्स इन सब के मतलब हर एक अलग अलग स्तर पे जो मेरा जीना चल रहा था वो अलग सब स्तर पे मैंने ये नोट किया कि मैं ना एक एक ही भाव में नहीं बनी रहती। मेरा भाव पूरा यहाँ पे ये कुछ बना हुआ है, जैसे भी हमारा जीना वहाँ की वो फॉर्मेलिटीज या कैसे जीना है वो थोड़ा हम सीख जाते हैं और वैसे ही जीने की कोशिश भी करते हैं। बट मूलतः जो काम होना है वो उस पर मेरा ध्यान नहीं गया था। बट इस बार मैंने ये देखा कि मेरा ये कुछ तो मैं स्विच ऑन कर रही हूँ या कुछ तो मेरी भाव सब तरफ एक जैसे बने नहीं रहते हैं। तो ये जब मैंने नोट की बात तो अपने में थोड़ा और अच्छी तरह से काम करते हुए ये अभी मैं देख पा रही हूँ ज्यादा हद तक या मेरा एक ही भाव बना रहता है सभी स्तर पर।
और जब ये भी मैंने नोट किया कि ऐसे हर अलग-अलग स्तर पर मेरी ये जो भाव में अलग-अलगपन बनता था, उस वजह से मैं खुद भी अनकंफर्टेबल, असहज महसूस करती थी। बट अभी वो फेज नहीं है, तो काफी हद तक सहजता भी अभी आई है जीने में। साथ ही जो है मेरा जो आचरण है वो एक मेरे स्टूडेंट्स, मेरे अपने घर के बच्चे बच्चे जो है उनके लिए एक सीखेंगे वो मेरे ही तरफ से, इस वजह से मैं अपने आचरण पे भी काफी ध्यान बना के रखती हूँ। तो मेरी जो एक और एक गड़बड़ी मैंने अपनी ही नोट की, सुबह कॉलेज के लिए निकल जाती हूँ तो कभी-कभी थोड़ा सा टाइम मिसमैनेज होने की वजह से एकदम टाइम पे निकल लेती हूँ, तो कॉलेज पहुँचने में देरी ना हो इस वजह से कभी-कभी मैं सिग्नल भी ब्रेक कर लिया करती थी। बट मुझे ये ध्यान आया, मैं अगर ऐसे जीऊँगी तो कैसे मैं अपने स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों को भी बोल पाऊँगी कि आपको डिसिप्लिन में जीना है, या कुछ मैं अगर बातें रखूँगी तो कैसे कि मेरे ही आचरण में नहीं है और मैं उनको कैसे बता पाऊँगी ये, और वो लोग भी तो कैसे स्वीकारेंगे फिर मुझे। तो इस वजह से ऐसे फिर मैं अपने आचरण पे भी ध्यान बना के रखती हूँ। और एक मेरा जो है मेरे अपने शरीर के साथ निर्वाह, संबंध का निर्वाह जो हो रहा है, इसमें भी मैंने नोट किया कि बीच में थोड़ा सा फूड इनटेक का भी मेरा जो है वो थोड़ा सा बढ़ गया था, बट अभी काफी कम हुआ है, या दो बार, दो दिन में ही, दिन में दो बार ही फूड इनटेक ले लेती हूँ और काफी इनफ हो जाता है। तो जो पहले बीच में ज़्यादा खाने की वो जो एक आदत बन गई थी वो काफ़ी अभी कम हो गई है। और एक ऑब्जर्वेशन की जैसे जैसे मेरी चाहना के प्रति मेरी स्पष्टता बन रही है, वैसे दूसरे व्यक्ति के भी चाहना क्या हो सकती है यहाँ पे, उसके बारे में भी थोड़ी हद तक स्पष्टता अभी मुझमें बन रही है। जैसे कुछ भी मैं करती हूँ, जैसे मैंने अ, कभी कुछ गुस्सा किया या कभी किसी को कॉलेज में स्माइल दी या कभी अ, कुछ हेलो बोला नहीं बोला, कुछ भी हम हर, जीने में हर एक एक्सप्रेशन या व्यवहार हमारा बनता ही है, तो उसके पीछे मेरी क्या चाहना है उसके ऊपर भी मैं ध्यान बना के रखा मैंने बीच में। और अपनी चाहना की स्पष्टता जितनी जितनी होती गई, तो अभी मैं दूसरे की भी ये चाहना हो सकती है, वो चाहता नहीं है मेरे साथ बुरा करना, बट यहाँ पे ये सही चाहना ऐसे हो सकती है, जैसे मैं गड़बड़ी करती हूँ तो वैसे भी कुछ हुई होगी, ऐसे ये स्पष्टता दूसरे के चाहना के प्रति ना, दूसरे का इंटेंशन प्योर ही हो हो सकता है या है, इसके प्रति भी मेरी स्पष्टता अभी बन बढ़ रही है।
एक्सरसाइज के जो स्टेप्स है अगर उसके बारे में अ, मैं रखूँ तो स्टेप वन जो है हर क्षण सजग रहना और कोई प्रतिक्रिया किए बगैर अपने भाव विचार को देखना। ये जो स्टेप है ये करने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा। इसका रीज़न ये था कि मैं कॉलेज में पढ़ते वक्त स्वामी विवेकानंद के बुक्स पढ़ा करती थी और उसमें एक थॉट था कि जैसा आप सोचते हैं वैसा आप बनते हो। तो ये जो थॉट था उस उनके विचारों पे जीना मेरा काफी चल रहा था। तो मुझे क्या बनना है और उसके लिए फिर मुझे क्या सोचना पड़ेगा, इस पर मेरा काफी ध्यान बना रहता था। अपने विचारों को बार बार देखते रहना, मुझे क्या बनना है, हाँ मेरा क्या लक्ष्य भी है, मैं क्या परसेंटेज ज्यादा चाहती हूँ, क्या चाहती हूँ उस टाइम पे कॉलेज में पढ़ते वक्त, इस पर मेरा ज्यादा ध्यान बना हुआ रहता था। तो विचारों को देखना ये मुझे थोड़ा पहले से ही ये एक अभ्यास थोड़ा बना होने की वजह से एक्सरसाइज वन का जो स्टेप वन है वो करते वक्त मुझे इतना ज्यादा टाइम नहीं लगा। और बस यही कि काफी दिनों तक सिर्फ मैं विचारों को ही देखती रही, भाव को देखने का जो है अपने में इस ना, बैच नाइन में मैंने शुरुआत की और जो मैं अपने भाव देख पाई बहुत ज्यादातर जो है वो जो सहज स्वीकृत भाव नहीं है वही मुझ मैं अपने में देख पाई, जैसे एंगर, इरिटेशन, विरोध, कभी कभी जेलसी, कंपटीशन का भी भाव, कभी कभी जहाँ जिस व्यक्ति के साथ मेरा बहुत गड़बड़ी हुई है उनके साथ कभी कभी मैं प्रतिशोध का भी भाव देख पाई इस बार। और जो सहज स्वीकृत भाव है बहुत कम ही दिखे मुझे, जैसे केयर, गाइडेंस, स्नेह का भाव, ये जो है भाव मैं देख पाई। स्टेप टू में है जो है हर क्षण मुझमें जो भाव है वो सहज स्वीकृत है कि नहीं, हर क्षण क्या भाव बन रहा है वो तो इतना समझ में नहीं आता, बट परिस्थिति अनुकूल रहती है तो मुझे लगता है तो सब ठीक ठीक ही चल रहा है। अपने में और भी देखना है कि जब अन, प्रतिकूल परिस्थिति बनेगी तो कैसे मेरे में भाव बन सकते हैं, इसको मुझे और भी ऑब्जर्व करना है। वैसे कल एक इंसिडेंस ये भी घटा कॉलेज में कि सबमिशन चल रहे हैं, मेरे एक स्टूडेंट है वो मैनुअल लेके आ गया चेकिंग के लिए, तो वहां पे मैंने ये देखा कि कुछ एक सिग्नेचर्स ना मेरी नहीं थी और मैं अपने में ऑब्जर्व भी कर रही थी। जब ये मैंने देखा और मैंने पूछा उसको कि ये क्या है, किसने की है सिग्नेचर, बिठाया मैंने उसको सामने, लगभग ज्यादा पंद्रह मिनट या बीस मिनट तक बिठाया, पूछा मैंने अलग अलग सवाल की आपने की, किसको दी थी मैनुअल ये वो, तो वो कुछ बोल ही नहीं रहा था। बट मुझे ना ये गुस्सा उस पर बिल्कुल नहीं आया, बट मुझे ये पीड़ा थोड़ी यहाँ रही कि ये मेरे जो बच्चे हैं ये कहाँ से क्या सीख रहे हैं, क्या जरूरत है, अभी तो कुछ डेडलाइन भी नहीं दी गई है, सबमिशन अभी स्टार्ट हुआ है और वहाँ पे मेरे सिग्नेचर मैंने किए ही नहीं और कैसे ये करके लेके आ गया। तो इनको मैं कैसे क्या समझाऊं या कैसे मैं इसके साथ कॉम्प्लीमेंट हूँ इस इन बच्चों के साथ, ये जो ऐसे गलती करती है उसकी एक पीड़ा जो अपने में मैं थोड़ा सा देख पाई कि ये एक ऑब्जर्वेशन में बात आई। एक्सरसाइज वन का जो स्टेप थ्री है, जो मुझमें भाव विचार चल रहे हैं उसके साथ आराम में बने रहना। तो जब स्नेह का भाव या बना रहता है, सहज स्वीकृत भाव, तो थोड़ा महसूस कर पाती हूँ कि मैं कंफर्टेबल बनी हुई हूँ। बट जैसे ही कभी विरोध का भाव भी आता है तो मेरी स्थिति अनकंफर्टेबल भी बनी रहती है और जो मुझे सहज स्वीकृत भी नहीं रहती है, ये भी मैं समझ पाती हूँ। स्टेप नंबर फोर जो है कि मेरे जो भाव है, हाँ, मुझमें जो चल रहा है इसका निर्णय कौन लेता है, ये स्टेप को करने में मुझे थोड़ा टाइम लगा, बट इस बार काफी हद तक क्लैरिटी मुझमें बनी। जैसे ही मैंने अपने में वो जो विरोध का भाव देखा, फिर मैंने ये एनालिसिस की कि देखो बाहर कुछ नहीं है, वो व्यक्ति तो सिर्फ एक शब्द बोल रहा है और इतना सारा मुझमें भाव बन रहा है विरोध का, ये कैसे बना एक शब्द की वजह से। पहले मुझे ऐसे लगता था ये दूसरे सामने वाले व्यक्ति का ऐसे व्यवहार होता है, इस वजह से मुझमें ये भाव बन रहा है, मैं तो सही ही हूँ, मुझसे गलती हो ही नहीं सकती, ऐसे मैंने अपने बारे में कुछ ये मान के रखा हुआ था काफी। और ये जो अपने को सही मान के रखने की वजह से ना मूल्यांकन करने करते वक्त अपना दूसरे का मुझे थोड़ा फिर टाइम भी लगा इसको करने में। तो इस बार मुझमें काफी क्लैरिटी बनी कि हर मुझमें जो भाव विचार चल रहे हैं उसका निर्णय मैं ही लेती हूँ। स्टेप फाइव जो है एक्सरसाइज वन का, मुझमें जो चल रहे भाव विचार का आधार मैं अभी तो तो देख पाती हूँ काफी तो मान्यता के आधार पर ही होता है। जो सही समझ होनी जरूरी है उसके ऊपर मुझे और काम करना और क्लैरिटी लेना, हर एक जो सहज स्वीकृत भाव है उसके ऊपर काम करना की जरूरत बहुत महसूस होती है। तो आने वाले सेशन में, आने वाले दिनों में ये मैं बहुत अच्छी तरह से करने की कोशिश करूँगी।
एक्सरसाइज वन स्टेप सिक्स, संबंध व्यवस्था सहअस्तित्व का भाव तो स्वीकार ही है। हम्म, ये विचारों में शायद स्वीकृति बनी हुई है, ऐसे भी मुझे लगता है, क्योंकि अभी मैंने इतना इस पे काम करना शुरू किया नहीं है। अपनी ही स्थिति इतनी गड़बड़ाई हुई रहती थी, अभी उसमें काफी स्टेबिलिटी आई हुई है। तो इस बार मैं ये जो तीन भाव है इसके ऊपर मैं बहुत और अच्छी तरह से काम करूँगी। स्टेप नंबर सेवन जो है, ये भी सहस्वीकृत भाव सुनिश्चित करने में भी मेरा पूरा प्रयास रहेगा आने वाले सेशंस में। एक्सरसाइज टू की बात अगर मैं रखूं, जो स्टेप वन है, मैं हूँ और शरीर है, और ये दोनों अलग-अलग इकाइयाँ वास्तविकताएँ है। तो आ, मैंने अपने को अभी देखा ही नहीं है, बट जो इंफॉर्मेशन के फॉर्म में क्लैरिटी तो बनती है कि ये दो अलग हो सकते हैं, उसके एक्टिविटीज को समझते हुए लगता है कि ये दो अलग वास्तविकताएँ हैं। बट मुझे ये जिज्ञासा तो बहुत है कि मैं अपने को देखूँ, मैं कैसी हूँ। हाँ, इसको मुझे अब देखने में काफी जिज्ञासा बनी रहती है, तो इसके ऊपर भी मैं काम करूँगी जरूर। स्टेप टू जो है, मैं और शरीर के बीच सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, तो अपने को देखा नहीं है तो विचारों में तो इसकी स्पष्टता काफी बनी हुई है। स्टेप थ्री जो है, शरीर को क्या संकेत देना, किस संवेदना को पढ़ना, इसका निर्णय मैं ही लेती हूँ, इसकी क्लैरिटी भी बन रही है। स्टेप फोर जो है, मैं और शरीर के बीच दूरी, हाँ, तो अपने को अभी देखा नहीं है मैंने, तो कितनी दूरी है या क्या है, मैं कहाँ हूँ, इस शरीर के साथ कैसे जुड़ी हुई हूँ, हाँ, कैसी हूँ मैं, ये सब अभी भी क्वेश्चंस काफी सारे अनआंसर्ड है और इसको मैं समझने की कोशिश करूँगी। स्टेप फाइव जो है, बाह्य परिस्थिति का प्रभाव शरीर तक पहुँचता है और उसे मैं ही निर्णय पूर्वक पढ़ती हूँ, ये भी स्पष्टता बनी होती है। बहुत बार ऐसे होता है कि मॉर्निंग मीटिंग के सेशंस में सुबह सुनती रहती हूँ, पूरा ध्यान मेरा वहीं पे बना रहता है, आसपास मेरे सभी लोग तैयार होते हैं, बच्चे, कोई नहा रहा है, कुछ कोई नाश्ता कर रहा है, कोई अपनी बैग पैक कर रहा है, सब आवाज तो आती रहती है, बट मेरा ध्यान तो मैंने जो लाउड स्पीकर पे लगा के रखा हुआ है मोबाइल, उसी के ऊपर बना रहता है, क्योंकि मैंने उसको महत्वपूर्ण माना हुआ है। और ये भी देखा कि कुछ हम सब घर के मेंबर्स कभी कुछ टीवी पे कुछ शो कुछ देखने बैठ जाते हैं, तो उस टाइम पे भी वहाँ कुछ टीवीज में चल रहा है बट मेरा ध्यान ज्यादातर मेरे बच्चे क्या बोल रहे हैं, कुछ बीच में वो बोलते हैं तो इमीडिएटली मेरा ध्यान वहाँ पे भी चला जाता है। वो जो मैं देख रही हूँ कुछ मूवीज कुछ शोज वगैरह चल रहे उससे भी ज्यादा मेरे बच्चों के जो वर्ड सेंटेंसेस मुझे वो महत्वपूर्ण लगते हैं। तो ऐसे मैं देख पाती समझ पाती हूँ। और जो मैं संवेदना को पढ़ती हूँ उसको भी अर्थ जो देना है ये मैं ही करती हूँ। और जो अर्थ देना है ये हमारे संस्कार, मेरी जो मान्यताएँ है, इसी के आधार पर भी होता है। ये भी काफी हद तक मैं समझ पा रही हूँ। एक संस्कार मैंने इस बार ये भी नोट किया कि मुझमें ना ये सही है और ये गलत है, इसका एक काफी एक संस्कार रूप में मुझमें बना है। तो मैंने थोड़ा इन्वेस्टिगेट की कि क्यों ऐसे मुझमें कैसे बना आया। तो बचपन में ऐसे होता था, मेरे जॉइंट फैमिली से हूँ मैं, तो मम्मी पापा चाचा चाची दादी जितने मेरे सभी है मेंबर्स, तो सब ऐसे बार बार बोलेंगे ये करना ठीक है सही है, ये करना गलत है, ये मत करो। हाँ, कुछ खान पान से लेकर कुछ बोलने के तरीके से लेकर हाँ, सबके साथ कोई आया है तो कैसे पेश आना है, हर एक हर एक छोटी छोटी चीजों में बार बार जो हमें अ, संस्कार के फॉर्म में जो बताया जाता था ये सही है ये गलत है, इस वजह से वो एक मुझमें काफी है कि ये सही है और ये गलत है, इसके बारे अ, थोड़ा सा मुझमें है वो एक संस्कार रूप में। और जब भी मैंने जो सही माना या जो सिखाया गया है हम्म, और जो गलत है वो जो सिखाया गया है, कोई गलत अगर आता है तो वहाँ पे फिर एक्सेप्टेंस कम बनता है और वो फिर थोड़ी दिनों बाद वहाँ पे थोड़ा विरोध भी बनना शुरू हो जाता है। ये भी एक ऑब्जर्वेशन में बात आई। हाँ, ये स्टेप करते वक्त ना जब हम अपनी जो कुछ बीती घटनाओं को याद करते हुए कैसे हम वहाँ पे अर्थ देते हैं, हाँ, दूसरे व्यक्ति का व्यवहार तो संवेदना है, मैं कुछ आँखों से देख रही हूँ, कान से उसके शब्द मैं सुन रही हूँ, ये संवेदना के फॉर्म में ही है और अर्थ तो मैं देती हूँ। ये स्टेप को करते वक्त वही घटना को जब मैं दोहराती थी तो मैं बीच में बहुत दुखी हुआ करती थी, बट अभी उतना होता नहीं है। पूरा फोकस मेरा कि हाँ मैंने क्या अर्थ दिया है, क्योंकि मैं जिम्मेदार हूँ, हाँ, इन सबके लिए। अर्थ जैसा मैं दूँगी या तो मैं सुखी होने वाली हूँ या फिर मैं दुखी होने वाली हूँ। इस पर मेरा ध्यान बना रहता है।
और एक मेरा संस्कार या मेरी एक ये भी नोट की कि मेरी बड़ी लड़की जब भी बात करती उसको भी कुछ बहुत कुछ बोलना रहता और मेरा एक ऐसे संस्कार था कि वो कुछ बता रही है और मैं उसकी पूरी बात सुनती ही नहीं थी। हाँ, उसकी बात को कट करके मैं अपनी ही बतानी शुरू करती थी या अपनी ही बात रखनी शुरू करती थी। ये भी बीच में मैंने नोट किया। बट अभी मैं उसकी पूरी बात सुनती हूँ, ज़्यादा उसी को बोलने के लिए मैं टाइम देती हूँ कि क्या उस उसको कहना है, क्या रखना है। तो उसके ऊपर फिर मैं समझने की कोशिश करती हूँ कि उसकी स्थिति क्या बनी है। अभी वो दूर है तो फोन पे ही हमारी बात होती रहती है। तो ऐसे एक मैंने ये भी बात नोट की। शरीर में जो घटने वाली जो घटना या स्थिति है उसके ऊपर भी मेरा इस बार ध्यान गया। तो कभी कभी मैंने देखा मैं बैठी हूँ और कुछ तो मुझे ठीक नहीं लग रहा है। तो देखा कि क्या हुआ, सब कुछ तो ठीक है, हाँ अभी बाहरी परिस्थिति तो अनुकूल है, मैं बैठी हूँ, कुछ तो काम कर रही हूँ, तो क्या हुआ। तो उस टाइम पे मैंने देखा कि शरीर में अपने कुछ एसिडिटी, कुछ ब्लोटिंग या कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स आने की वजह से भी हमारी जो स्थिति है थोड़ी सी अनकंफर्टेबल हो जाती है। ये भी एक नोट हुई बात। स्टेप सेवन जो है, मेरा होना शून्य के सहअस्तित्व में बना है। ये जो स्टेप है अभी भी मेरे पास इंफॉर्मेशन के फॉर्म में ही है, बट मुझे इसको समझने की बहुत जिज्ञासा है। शून्य को समझना, क्यों, इसको जब मैं समझने की कोशिश करी कि तो मुझे लगता है कि मैं पूरे ज्ञान तक मैं पहुँच पाऊँगी। मुझे और ये सीखना है, ये मुझे पूरा ज्ञान भी लेना है और लेकर भी मैं क्या करूँगी, तो मैं हेल्प कर पाऊँ सबको या हम शेयर कर पाएँगे हम, ऐसे भी मुझे लगता है। तो शून्य के बारे में समझना, सहअस्तित्व के बारे में जानना, इसके बारे में भी मुझमें काफी इंटरेस्ट बन जाता है। सुख स्वभाव है या प्रभाव, इसके बारे में इस बार मैंने देखा तो ऐसे लगता है कि अभी भी मैं दूसरे व्यक्ति के व्यवहार से थोड़ी हद तक तो सही सुखी दुखी होती हूँ। तो अभी भी मेरी सुख के लिए बाहर परतंत्रता दिखती है, बट मैं आगे प्रयास करूँगी कि कैसे मैं अपने स्वभाव में बनी रहूँ। हाँ, थोड़े टाइम के लिए ही तो मैं शुरुआत करूँगी और अच्छी तरह से, और सुख के लिए मैं स्वतंत्र हो जाऊँ, हाँ पूरी तरह से, इसके ऊपर मेरा पूरा ध्यान या प्रयास बना रहेगा आने वाले सत्र में।
कमिटमेंट के बारे में अगर मैं बताऊँ तो अभी मुझे थोड़ा लग रहा है कि हाँ, मैं अपने में अभी स्टेबल हो गई हूँ। जो मुझमें वो एक जो भगदड़ बनी रहती थी, काफी विचारों में जो उलझन, ओवर थिंकिंग, वो काफी रिड्यूस्ड हो गई है। मैंने अपनी हारमोनी, फैमिली के हारमोनी, अभी काफी स्थिति बेहतर है। तो मैं और अच्छी तरह से बड़ी व्यवस्था में अभी मैं ध्यान देना, उसमें भागीदारी करने की मैं पूरी कोशिश करूँगी। तो अभी मुझे लगता है कि मैं अभी रेडी हूँ ये बड़ी व्यवस्था में भागीदारी करने के लिए। ये एक बात मैंने नोट की। तो जो मेरी जो जिम्मेदारियाँ है, जॉब, घर की जो जिम्मेदारियाँ है, इसको निभाते हुए एक डेढ़ घंटा तो मैं आराम से दे सकती हूँ सभी यूएचवी के एक्टिविटीज कुछ करने के लिए। और सेशन को मैं शेयरिंग को एंड में मैं इतना ही रखूँगी कि अ, मेरा जो भाव है, कृतज्ञता का भाव, सबसे पहले तो मैं कुमार भैया को एज अ मेरे गुरु, एज अ मेरे मेंटर, जिन्होंने जिस तरह से मैं मेरी लाइफ में सफर हो रही थी अपने ही समझ के अभाव में, अपने ही सही मतलब पता ही नहीं था, तो इस वजह से जो सफरिंग से बाहर आने में उन्होंने जो हैंड होल्डिंग की, मुझे लगता है ये कृतज्ञता भाव भी मुझे कम ही लगता है, या मतलब बहुत मैं कृतज्ञ जिस सफर हो रही थी और वो हैंड होल्डिंग की वजह से मैं कैसे बाहर आई और अभी मैं काफी हद तक ठीक हूँ, ये ये कहना है। और शर्मिला दीदी ने भी मुझे काफी मैंने काफी सारे दोनों भैया और दीदी से काफी सवाल पूछती रहती थी, अपने जीने से बहुत सारे सवाल बनते थे मुझमें, ऐसे क्यों, ये क्यों, ऐसा ही क्यों, तो ये सारे सभी सवालों के जो रियलिटी की तरफ ध्यान आकर्षण करवाने की वजह से मैं अ, अपने में आराम में और समझ भी मुझमें काफी हद तक विकसित होने में मदद मिली। और साथ ही उमेश भैया, गोपाल भैया से भी मेरी बीच में पुणे में जो face U H V two workshop हुआ, उनमें भैया से भी मेरा मिलना हो गया। तो काफी सभी मेरे भैया दीदी जो है उनका बहुत मेरे ऊपर मतलब मेरी समझ को विकसित करने के लिए बहुत हेल्प हुई है। बस इतना मैं कहना चाहूंगी। जी नमस्ते दीदी।
जी बढ़िया भाग्यशाली दीदी, अच्छी शेयरिंग रही आपकी।
आपने जब से वर्कशॉप किया है तब से आप कंसिस्टेंटली जुड़ी हुई हैं, लगातार इन मुद्दों को प्रायोरिटी देकर आप ध्यान दे रही हैं, समझने का काम कर रही हैं। आपका कुछ पुराना जो एक अभ्यास रहा है ओवर थिंकिंग का, और उसमें भी किसी भी घटना के मूल्यांकन करते समय स्वयं को दोषी मान लेने का और फिर उसके ऊपर फिर है ना बहुत सारे अनर्गल भाव अपने अंदर लेकर उसको विचार करने का, ये थोड़ा सा शुरू का रहा है, उससे आप काफी हद तक निकल पाई हैं। एक अच्छी बात यह है कि आप संबंध को गहरे में स्वीकार लेती हैं और फिर उस पर काम भी करती रहती हैं, परंतु संबंध में वो जो अपनी निश्चित भागीदारी दिखने की बात है उस पर थोड़ा सा और काम करने की बात है, तो फिर हमें संबंध का फैलाव भी दिखाई देगा। तो जहाँ हम परिवार को पहले कुछ दो चार लोगों के साथ देख पाते थे, अब हम परिवार को और फैल कर देख पा रहे हैं, उसको और आगे फैल कर देख पाएंगे। मतलब एक स्थिति तो ये है कि जब हम इस बात को देख पाते हैं कि मैं अपने भाव विचार के लिए स्वयं जिम्मेदार हूँ, तो इसमें फिर हमें आगे कार्यक्रम अगर दिखाई देता है कि मुझे भाव में परिमार्जन के लिए क्या करना है, तो हमारी स्थिति धीरे धीरे सुखद बनती है। बट यदि मैं इस बात को स्वीकारने के बाद कि मैं स्वयं जिम्मेदार हूँ, आगे जो करने का काम है उसको न देख पाऊँ, तो कई बार विचारों में गोल गोल घूमता रहता है। और कई बार ये भी एक गलती होती है कि दूसरे जो गलतियां कर रहे हैं उसके लिए भी हम स्वयं को जिम्मेदार मान लेते हैं, तो उससे फिर हमारा हमारे अंदर कई बार बहुत सारे डिप्रेसिव थॉट्स बनने लगते हैं, जो हमारे स्वयं के विकास में बाधक भी होता है और स्वास्थ्य के लिए भी ठीक नहीं रहता। तो उससे आप काफ़ी हद तक निकल पाई हैं और ये जो सुबह का सत्र आप लगातार कर रही हैं और साथ में आपने भागीदारी भी शुरू की है, ये भागीदारी को थोड़ा सा और बढ़ाने की ज़रूरत है। तो जो कुछ मुद्दे हमारे ध्यान में बने रहते हैं, हम एक वृत्त में उनको विचार में घुमाते रहते हैं, बट जब भागीदारी करते हैं तो हमें और ज़्यादा इंपॉर्टेंट इश्यूज पे भी ध्यान जाता है, हमारा व्यवस्था पे ध्यान जाता है। जहाँ हम अव्यवस्था को लेकर अपने आप में उधेड़बुन में लगे रहते हैं, उसके बजाय हमारा ध्यान व्यवस्था पे जाता है, तो हमारा विकास फिर और हो पाता है। तो ये आपने पिछले छः आठ महीनों में देखें तो इस पर काफ़ी ध्यान दिया है। उससे पहले आपकी भागीदारी काफ़ी कम हो पा रही थी, अभी आपकी भागीदारी बढ़ी है और ये आगे और बढ़ेगी तो और अच्छी संभावनाएं बनेगी। और एक निष्ठा जो आपकी बन गई है, इसको समझना है। और पहले का भी आपका एक संस्कार है कि जैसे आपने कहा विवेकानंद को पढ़ते थे, तो पहले से भी एक संस्कार है कि ज्ञान की ओर आपका ध्यान गया है और बहुत सारे मुद्दों पे आपके प्रश्न काफ़ी बारीक भी हो जाते हैं, स्वयं को देखने को लेकर, है ना, या शरीर के साथ संपर्क को देखने को लेकर, तो ये आपको आगे सहयोग करेंगे। तो सुझाव के रूप में मैं कहूँ तो ये कहूँगा कि एक तो भागीदारी को और बढ़ाया जाए और देख ले कॉलेज में जिस तरह के अवसर हैं और कॉलेज में भी काम को और आगे कैसे बढ़ाया जाए, कैसे लोगों के साथ जुड़कर और वैल्यू एजुकेशन सेल को पुष्ट किया जाए, कार्यक्रम को गति दी जाए, इस तरह की चीज़ों पे ध्यान देंगे तो और गति बनेगी और एक फैलाव भी दिखाई देगा संबंध का। और जो परिवार के मुद्दे हैं उनसे भी हम फिर उबर पाएँगे, उससे हम बाहर निकल पाएँगे, उनका समाधान ठीक ठीक देख पाएँगे। तो बहुत ही बढ़िया दीदी, ढेर सारी शुभकामना आपको, बधाई।
धन्यवाद भैया, आपने जो बताया मैं इस पे काम करूँगी। और कॉलेज में मैंने शुरू किया है अ, थोड़ा अभी काम, तो जल्द ही अ, उस पे भी मेरा कितना फैलाव हो रहा है ये सब मैं आप तक पहुंचाऊँगी जल्द ही। जी धन्यवाद भैया।
जी जी दीदी।